व्हाट्सअप यूज़र्स को काफ़ी ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स देता है जिससे आपका चैटिंग करने का एक्सपीरियंस काफ़ी बेहतर हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वही टिप्स एंड ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ जिससे आपका व्हाट्सअप यूज़ करने का तरीका काफ़ी बेहतर होने वाला है। तो दोस्तों, मैं हूँ गोपाल गर्ग, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने चैनल Raghav Techknowledge में। आइए जानते हैं व्हाट्सअप के कुछ टिप्स और ट्रिक्स।
तो दोस्तों, सबसे पहली ट्रिक, ग्रुप या चैट से हटाएँ वीडियो और इमोजीस। दोस्तों, आपने देखा होगा आप व्हाट्सएप पर टेक्स्ट मैसेज के साथ ही सीक्रेट जीआईएफ या किसी भी भेजी या रिसीव गई फाइल, मीडिया, कंटेंट या ग्रुप डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए आपका फ़ोन का स्पेस भी आपका बहुत कम होगा, क्योंकि हाँ आप जैसे शेयर करते हैं कोई भी डाटा तो आपका स्पेस भर जाता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, अपना व्हाट्सअप ओपन करना है। व्हाट्सअप ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको देन सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक डेटा एंड स्टोरेज यूसेज करके। तो दोस्तों इस पर आप क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक स्टोरेज यूसेज करके आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक करते ही जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपने सबसे ज़्यादा डाटा किसके साथ शेयर करा है आपको यहाँ पर वो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका आ, किस पर सबसे ज़्यादा डाटा यूज़ हुआ हुआ है। जैसे मेरा इस पर दिखा रहा है तो आप इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा कि आपने किस चीज़ पर डाटा किस सबसे ज़्यादा यूज़ करा है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर टेक्स्ट मैसेज है, यहाँ पर मैंने देख सकते हैं आप 125 मैसेज यहाँ पर टेक्स्ट किया है। यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा देख सकते हैं मेरी जो सबसे ज़्यादा यूसेज हुआ है वो डॉक्यूमेंट शेयर करके हुआ है। इसके साथ आप यहाँ पर आपको सबसे नीचे फ्री अप स्पेस करके ऑप्शन मिल जाएगा, जिससे आपकी ये सारा स्पेस फ्री हो जाएगा और आपके फ़ोन की भी स्टोरेज काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर डिलीट आइटम करके मैंने यहाँ पर डिलीट कर दिया है। ऐसे आप किसी और को भी जो भी करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी ट्रिक, गैलरी से ऐसे छिपाए फ़ोटो और वीडियो। हर यूज़र के लिए कंटेंट लिस्ट में कोई ना कोई ऐसा ज़रूरी होता है जिसके द्वारा भेजे गए फ़ोटो और वीडियो हमें छिपा कर रखना पड़ता है। आमतौर पर यूज़र यूज़र ऐसे फ़ोटो और वीडियो को डिलीट कर देता है। हालांकि हम बता रहे हैं कि कैसे आप उन फ़ोटो और वीडियो को फ़ोन में ही रख सकते हैं। इसके लिए आपको अपने व्हाट्सएप को ओपन करके उस चैट पर जाना होगा जिसको आप अपने हाइड करना चाहते हैं। इस पर आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको ऑप्शन को ओपन कर लीजिए। देन यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक मीडिया विजिबिलिटी करके देखने को मिल जाएगा। देख दोस्तों इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे डिफ़िकल्ट येस या नो। तो दोस्तों जैसे कि आप चाहते हैं कि आपकी इसकी वीडियो या कोई भी फ़ोटो आपकी गैलरी में ना आए तो इसके लिए आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना होगा। देन ओके करने के बाद आपके पास जो भी फ़ोटो या वीडियो आएगी वो आपकी गैलरी में सेव नहीं होगी।
तो दोस्तों तीसरी ट्रिक, पीसी और फ़ोन के बीच करें शेयर फाइल। दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि WhatsApp को आप पीसी और फ़ोन पर फाइल्स डाउनलोड करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको किसी डॉक्यूमेंट सेंड किया है किसी ने, तो आप इसके लिए आप अपना पीसी यूज़ करते हैं। उसके लिए आपको अपने कंप्यूटर को वेब को ओपन करना होगा। जैसे आपने लैपटॉप में या पीसी में अपना WhatsApp ओपन कर लीजिए, उसके बाद आप देख सकते हैं सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक WhatsApp वेब करके एक ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आप ये उस पर कोड को स्कैन करेंगे तो उसके बाद आपकी दोनों फाइल एक, दोनों एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे और आप इजीली अपनी WhatsApp की कोई भी फाइल्स को पीसी में ओपन करके आराम से देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों आने वाली वीडियो में मैं बहुत ही कमाल के आपके लिए वीडियो, बहुत ही कमाल के ट्रिक लेकर आऊँगा। तो दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वो डेली अपडेट सबसे पहले मिल जाए। Thank you so much.